तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आप अपने आईफोन का ऐप का जो आइकन होता है उसको चेंज कर पाएंगे। आप बोल सकते हैं how to change app icon in iPhone 13 या फिर आईफोन जिसमें iOS 15 का अपडेट आ चुका है उसके अंदर कैसे चेंज कर पाएंगे, कहाँ ये फीचर मिलेगा और कैसे उसको क्रिएट करेंगे, तो आगे आपको वीडियो में बताने वाला हूँ। तो हो सके दोस्तों मेरी वीडियो को पूरा देखिए तो ये आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोड़ा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA tech में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आप अपने आईफोन में ऐप आइकन को चेंज कर पाएंगे। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा दोस्तों, यहाँ जाना है आपको शॉर्टकट वाली ऐप में। यहाँ पर शॉर्टकट वाली ऐप आपको iOS 15 पे मिल जाएगी, आपको इसके अंदर जाना है। इसके अंदर जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पर प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है। जैसे ही यहाँ पर आप प्लस वाले आइकन पे क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर नीचे आपको तीन ऑप्शन मिल रहे हैं। यहाँ जाना है आपको ओपन ऐप्स में। ओपन ऐप्स में जाने के बाद आपको यहाँ पर ऐसा लेआउट मिलेगा। यहाँ जाना है आपको ओपन के बगल में जो ऐप वाला आइकन दिख रहा है, आपको दिख रहा होगा लाइट थोड़ा सा, आपको उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर सारी ऐप्स आपकी खुल जाएंगी जितनी भी आपके मोबाइल पे ऐप है। like मैं यहाँ पर बनाना चाहता हूँ किसी ऐप का एक शॉर्टकट बनाना चाहता हूँ। अब मैं कोई सी भी ऐप ले लेता हूँ। तो यहाँ पर बहुत सारी ऐप्स है मेरे पास। तो like मैंने यहाँ पर बना लिया फ़ोन डायलर का। अब मैंने यहाँ पर ये फ़ोन क्लियर कर लिया, यहाँ पर ये हो गया है। और ऊपर आपको करना क्या है, यहाँ पर क्लिक करेंगे तो उसका आइकॉन आपको मिल जाएगा। आप यहाँ पर कलर चेंज कर सकते हैं, इतने सारे यहाँ पर कलर दिए गए हैं, आपको कलर चूज़ कर लेना है। या फिर यहाँ पर जाएंगे, यहाँ पर आपको बहुत सारे आइकन्स मिल जाएंगे प्री डिफाइन या बोल सकते हैं प्री इंस्टॉल, आपको बहुत सारे यहाँ पर आपको आइकन्स मिल जाएंगे। जो भी आइकन्स आपको अच्छा लग रहा है आपको उस पर क्लिक करना है और उसको सेट कर देना है। like मैंने यहाँ पर बना दिया, ये लिख के इसको सेट कर दिया और यहाँ से इसको कर दिया डन। और यहाँ पर मैंने डाल दिया यहाँ पर my app, ये आप जो भी आप नाम डालना चाहते हैं अपने हिसाब से इसको नाम डाल सकते हैं। यहाँ पर आपने इतना कर लिया। इसके करने के बाद आपको यहाँ सेटिंग पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सेटिंग पे क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है ऐड टू होम पे। ऐड टू होम पे करेंगे और यहाँ पर ऐड कर देंगे तो आप ये देखेंगे ये यहाँ पर आ चुका है, आपको दिख रहा होगा न्यू शॉर्टकट करके दिख रहा है। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा तो ये यहाँ पर मेरा फ़ोन डायलर खुल जाएगा, या बोल सकते हैं मेरा फ़ोन ऐप खुल जाएगा, जो कि आप देख रहे होंगे ईजिली खुल रहा है। तो ऐसे ही यहाँ पर उसको क्रिएट कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि जो उसका नाम है या बोल सकते हैं जो उसकी फ़ोटो है आपको चेंज करना हो, या बोल सकते हैं ऐप के जो आइकन है वहाँ पर आपको कोई फ़ोटो को लगाना है, तो उसके लिए आपको वापस वहीं जाना होगा शॉर्टकट ऐप में। शॉर्टकट ऐप में जाने के बाद ऐड टू होम करना है। यहाँ पर आपको ऐसा ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर चूज़ फ़ोटोज़ पे क्लिक कर लीजिए। आपको जो भी आपकी फ़ोटो को क्लिक करके लगाना है आपको उस पर क्लिक कर देना है और यहाँ से उसको चूज़ कर देंगे और यहाँ ऐड कर देंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर ऐप में आगे आपको दिख रहा होगा, ये आपको यहाँ पर दिख जाएगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो वापस आपका वहाँ पर फ़ोन ऐप खुल जाएगा। आप वहाँ पर कोई सी भी ऐप के लिए बनाना चाहते हैं, अगर कोई दूसरी ऐप के लिए बनाना चाहते हैं तो वापस आपको प्लस करना है, यहाँ जाना है ओपन ऐप पे, यहाँ ऐप पे क्लिक करना है। तो like जैसे यहाँ पर मैं बना लेता हूँ कैमरे के लिए।
तो ये मैंने कैमरे पे क्लिक कर लिया, यहाँ पर हो गया है। यहाँ आने के बाद मैंने आइकन पे क्लिक करा, आइकन का मैंने यहाँ पर कलर चेंज करा। कलर चेंज करने के बाद कोई भी ऐसा ही आइकन ले लिया है। यहाँ पर अब मैंने क्रिएट करा सेटिंग पे। सेटिंग पे आने के बाद मैंने ऐड टू होम स्क्रीन करा। यहाँ पर स्क्रीन सेवर स्क्रीन पे लगाया और यहाँ पर मैंने टैग का सेल्फी करके ले लिया। तो यहाँ पर मैं ऐसी एक ऐसी फ़ोटो ले लेता हूँ जाकि नॉर्मल सी मैंने फ़ोटो क्लिक कर ली। फ़ोटो क्लिक करने के बाद यहाँ पर मैंने ऐड कर दिया और आप देखेंगे जैसा कि मैंने वहाँ पर क्रिएट करा था सेम वहाँ पर वो आ गया है। और अगर अब मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पर ये क्लिक हो गई, मेरा कैमरा डायरेक्ट ही ओपन हो जाएगा। दोस्तों बहुत ही कमाल का ये फीचर लगा मुझे, उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो थैंक यू दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ like ज़रूर करें। अगर आपको लगता है उसमें मेरी वीडियो कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पर डीएम करके भी पूछ सकते हैं। और सबसे ज़रूरी चीज़, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया दोस्तों प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो का अपडेट आपको सबसे पहले मिले और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों।